आज की इस वीडियो में हम जानने वाले कि कैसे आप अपने voter card और आधार कार्ड को जो लिंक किए हो उसके स्टेटस को आप कैसे चेक कर सकते हो, कैसे चेक कर सकते हो कि आपका जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है। ये सारे चीज़ आपको आपके reference number से पता चलता है। आपको जो reference number दिया जाता है उसी reference number से ही आपको इसलिए दिया जाता है कि ताकि आप उसे ट्रैक कर सको एंड उसके बाद अपने एप्लीकेशन के स्टेटस को देख सको। जैसे कि हमने फॉर्म सिक्स बी को फिलअप किया था अपने जो voter card को लिंक करने के लिए आधार कार्ड से, तो सिंपली उसे करने के लिए आप अपने मोबाइल कंप्यूटर के ब्राउजर में इस तरीके से आ जाना है। यहाँ पर आपको आने के बाद N V S P search करना होगा, जो कि कुछ इस तरीके से आपको लिख देना है। नेशनल वोटर सर्विस पोर्टल आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाता है, तो आपको इसमें टैप करना है। टैप करते ही आपके सामने जो ये साइड है ये ओपन हो जाता है, कुछ इस तरीके से इसका जो साइड है ओपन हो जाता है। तो आपने कंप्यूटर या फिर मोबाइल में इस तरीके से ओपन कर लेना। यहाँ पर जैसे कि काफ़ी सारे यूजर्स जो है मोबाइल का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट मोबाइल मोड में चला जाता हूँ। यहाँ पर देख पर जो ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन जो मिलता है, इसमें ही आपको अपने एप्लीकेशन को ट्रैक करना पड़ता है। यहाँ पर बता दूँ कि आपको कोई लॉगिन वगैरह करने की जरूरत नहीं पड़ने वाला है, तो मोबाइल में आपको इसमें सिंपली टैग करना है ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस में। यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाता है, तो आप यहाँ पर स्टेट को सेलेक्ट करोगे, जिस स्टेट से आपने अपने voter card और आधार को लिंक किया है उस स्टेट को सेलेक्ट करोगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने इंटर रेफरेंस आईडी का ऑप्शन मिल जाता है।
मैं
बता दूं यहाँ पर काफ़ी लोग अपना जो रेफरेंस आईडी है उसे खो चुके हैं, या फिर उन्हें याद ही नहीं है, या फिर उनके पास मैसेज नहीं आया हुआ है। इन सारे केस में आप अपने रेफरेंस आईडी को कैसे निकाल सकते हो, इसके लिए मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बना रखा है, एंड स्क्रीन में वीडियो लगा दूंगा, आप देख लेना। बाकी यहाँ पर आपको अपने reference number डालोगे तभी आप अपने स्टेटस को यहाँ पर चेक कर सकते हो। तो आपको इसके लिए अपने मैसेज बॉक्स में आ जाना है। इस तरीके से मैसेज बॉक्स के ऊपर आपको सर्च का जो ऑप्शन मिलता है, इसमें आपको ई एन एल सर्च करना होगा। जैसे आप यहाँ पर ई एन एल सर्च करते हो तो देख पाओ यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के द्वारा यहाँ पर हमें जो मैसेज मिलता है उसी में हमारा जो reference number भी रहता है, ठीक है। तो इसके अलावा भी आप reference number निकाल सकते हो, वीडियो देख लेना। तो यहाँ से आपको जो reference number मिल रहा है, आप देख पा रहे हो यहाँ पर जो रेफरेंस आईडी मिलता है, इस रेफरेंस आईडी को आपको सिंपली यहाँ से कॉपी कर लेना होता है। तो चलिए यहाँ पर इसे हम कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे टैप करते हो उसके बाद यहाँ पर आपको कॉपी का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप सिंपली यहाँ से इसे कॉपी करोगे एंड उसके बाद आपने जो साइट को ओपन किया होगा वहाँ पर आपको जाकर इसे ट्रैक स्टेटस में क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो एप्लीकेशन है हमारा वो जो सबमिट हुआ है, लेकिन अभी तक हमारा जो एक्सेप्ट या रिजेक्ट नहीं बता रहा है, क्योंकि काफ़ी सारे भारत में सभी लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, सभी लोग अपना लिंक कर रहे हैं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं अभी देरी हो रहा है। तो आपको ये कुछ ना कुछ दिन के बाद पता चल ही जाएगा कि आपका जो एप्लीकेशन है वो एक्सेप्ट हो रहा है या फिर रिजेक्ट हो रहा है। तो यहीं से आपको सारा स्टेटस चेक हो जाता है। बाकी आपका जो अगर reference number आप भूल चुके हैं, आपका reference number आपको याद ही नहीं है, तो उसे आप कैसे निकाल सकते हो अपने जो इस साइट से या फिर अपने मोबाइल से, सब कुछ मैंने बता रखा है, पता नहीं है तो इस वाले वीडियो में क्लिक करके आप देख सकते हो, ठीक है। बाकी एक्सेप्ट हुआ है रिजेक्ट हुआ है, इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। बाकी वीडियो कैसा लगा comment करके जरूर बताइएगा, एंड चैनल में नए हो तो प्लीज़ Subscribe कीजिए।